बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगी। आज हम बनाएंगे आप लोगों की भरपूर फरमाइश पर high collar neck design. वैसे तो इस neck design की cutting और stitching बहुत ईजी है, लेकिन ये थोड़ा सा टाइम लेने वाला डिज़ाइन है, क्योंकि इस neck design के फ्रंट और बैक दोनों साइड पर ही डिज़ाइनिंग करनी होती है। बैक साइड की स्लिट में हमने गुम सिलाई के साथ लूप्स लगाए हैं, लेकिन बहुत ही आसान तरीके से। तो अगर आप इस neck design को प्रॉपर तरीके से सीखना चाहती हैं तो इस वीडियो को बग़ैर स्किप किए एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में कुछ ऐसे पॉइंट्स भी आएंगे जिनके बारे में अक्सर बहनें नहीं जानती। ये वीडियो बहुत ही मेहनत से बनी है, इसलिए वीडियो को like ज़रूर कीजिएगा और कमेंट भी करके बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी है। चूँकि हम collar neck बनाएंगे इसलिए हमने शोल्डर वाले हिस्से को एक इंच एक्स्ट्रा रखा है, यानी 7.5 इंच के बजाय यहाँ से हमने 8 इंच रखा है। आपने अपने साइज़ के हिसाब से एक इंच एक्स्ट्रा रखना है। नेक की विड्थ हमने फ्रंट और बैक साइड से रखनी है 3 इंच। हमने बैक साइड पर भी मार्किंग कर ली है। पहले हम फ्रंट नेक cutting करेंगे। फ्रंट नेक को हम 3 इंच तक डीप रखेंगे और निशान लगा लेंगे। अब ये निशान सीधे करते हुए हम बॉक्स बना लेंगे इस तरीके से। इसके बाद हम नेक को राउंड शेप दे लेंगे ऐसे। जी तो राउंड शेप हमने दे ली है। अब हम cutting करेंगे। आपने नेक का साइज़ अपने हिसाब से रखना है। जी इस तरीके से हमने फ्रंट नेक की cutting कर ली है। अब हम बैक नेक की cutting करेंगे। बैक नेक हम 1 इंच तक डीप रखेंगे और निशान लगा लेंगे इस तरीके से, और ये निशान मिलाते हुए इस तरीके से हमने राउंड शेप दे लेनी है। अब हम बैक नेक भी cutting कर लेंगे ऐसे। जी तो बैक नेक भी हमने cutting कर लिया है। फ़िलहाल बैक साइड को हम साइड पर रख देंगे। पहले हम फ्रंट नेक रेडी करेंगे। फ्रंट साइड पर हमने we slit के साथ डिज़ाइनिंग करनी है, जिसके लिए हमने ये पेस्टिंग पेपर ली है। पेस्टिंग पेपर को हम ऐसे फोल्ड कर लेंगे और अच्छे से सेट करके रख लेंगे इस तरीके से, और ऊपर से जो एक्स्ट्रा हिस्सा होगा इसको कट कर देंगे। अब वी शेप बनाने के लिए हम ऊपर से पौना इंच चौड़ाई रखेंगे और इस तरीके से निशान लगा लेंगे। अब हम वी शेप की लेंथ के लिए मार्किंग करेंगे। अगर आप वी शेप की लेंथ कम रखना चाहती हैं तो 3 इंच पर मार्किंग कर लें, लेकिन हम 3.5 इंच पर मार्किंग करेंगे इस तरीके से। और ये निशान मिलाते हुए हम वी शेप ड्रा कर लेंगे ऐसे। जी तो वी शेप हमने ड्रा कर ली है। अब एक्स्ट्रा पेस्टिंग पेपर को कट करने के लिए हम इस तरीके से एक और निशान लगाएंगे ऐसे। स्लिट की लेंथ हम रखेंगे 10 इंच, यानी वी की नोक से हम नीचे की तरफ 10 इंच पर मार्किंग करेंगे। याद रहे कि छोटी हाइट वाली बहनें 10 इंच के बजाय अपनी स्लिट का साइज़ 9 इंच तक रखें। छोटी हाइट वाली बहनों के लिए placket का ये बिल्कुल परफेक्ट साइज़ है।
जी तो इस तरीके से हमने मार्किंग कर ली है। अब हम ये निशान सीधे कर लेंगे ऐसे। ये निशान सीधे करने के बाद हम एक्स्ट्रा पेस्टिंग पेपर को कट कर देंगे। अगर आप मज़ीद neck design की कटिंग और stitching की वीडियोस देखना चाहती हैं तो इसके लिए ऊपर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। आपको बहुत से neck design की कटिंग और stitching की वीडियोस मिल जाएंगी। वी शेप वाले पेस्टिंग पेपर के इस पीस को हम वेस्ट नहीं करेंगे, बल्कि इसे हम साइड पर रख देंगे। अब एक्स्ट्रा पेस्टिंग पेपर को हम कट कर देंगे। एक्स्ट्रा पेस्टिंग पेपर हमने कट कर दी है। अब हम अपनी शर्ट की फ्रंट साइड लेंगे। ये हमने अपनी शर्ट का मिड पॉइंट बना लिया है। पेस्टिंग पेपर को शर्ट के सेंटर में हम ऐसे सेट करके रख लेंगे और आयरन की मदद से पेस्ट कर लेंगे। अच्छा, पेस्टिंग पेपर को पेस्ट करने से पहले हमने सेंटर में इस तरीके से सीधी लाइन ड्रा कर ली थी ताकि स्लिट की कटिंग में हमें किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम ना हो। अब हम पेस्टिंग पेपर के बिल्कुल साथ साथ से एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर देंगे ऐसे। अब ऐसे हम सेंटर में से कट कर लेंगे। कटिंग के एंड में हम अपनी पाइपिंग की चौड़ाई के बराबर इस तरीके से क्रॉस में मार्किंग करेंगे ऐसे। दूसरी साइड पर भी हम अपनी पाइपिंग की चौड़ाई के बराबर इस तरीके से क्रॉस में निशान लगा लेंगे ऐसे और क्रॉस में ही कटिंग कर लेंगे। जी तो कटिंग हमारी कंप्लीट हो चुकी है। पाइपिंग के लिए हमने आड़े कपड़े की दो पट्टियां कट कर ली हैं। अब हम चलते हैं सिलाई की तरफ। हम शर्ट की बैक साइड को इस तरीके से ऊपर की तरफ रखेंगे। पाइपिंग वाले कपड़े की ये सीधी साइड है, इसको हम शर्ट के नीचे रखेंगे इस तरीके से। ये देखें, ऐसे हमने सेट करके रख लेना है। पाइपिंग की चौड़ाई के लिए हम हाफ फुट के बराबर इस तरीके से सिलाई लगा लेंगे। नीचे वाले कपड़े को आपने खींचना नहीं है, बल्कि नॉर्मल ही रहने देना है। अच्छा, एक और बात बताती चलूँ कि कपड़े की लंबाई के बजाय कपड़े की चौड़ाई में से निकाली गई पाइपिंग में ज़्यादा फिनिशिंग आती है, इसलिए ख़ास तौर पर वी शेप वाले डिज़ाइंस में आड़े कपड़े की ही पाइपिंग यूज़ करें। जी तो एक साइड पर हमने पाइपिंग लगा ली है, सेम इसी तरीके से दूसरी साइड पर भी हम पाइपिंग लगा लेंगे। जी तो दूसरी साइड पर भी इस तरीके से हमने पाइपिंग को सिलाई कर लिया है। पाइपिंग के एक्स्ट्रा फैब्रिक को इस तरीके से हम नीचे की तरफ पलट देंगे और इसके बाद प्रेस कर लेंगे। जी तो इस तरीके से हमने प्रेस कर लिया है। ये देखें, एक्स्ट्रा हिस्सों को हम कट कर देंगे ऐसे, यहाँ से भी।
दोनों साइड से हम इस तरीके से पाइपिंग को बराबर करके रख लेंगे, ऐसे। हम अपनी पट्टी को नीचे की तरफ से इस तरीके से बराबर कर लेंगे, ऐसे, और वी के एंड में इस तरीके से निशान लगा लेंगे। सिलाई लगाने से पहले हम पाइपिंग को अच्छे से सेट कर लेंगे और फिर किनारे की सिलाई लगा लेंगे ऐसे। स्लीट को बंद करने के लिए हमने पहले से बटन पट्टी तैयार कर ली थी। इस पट्टी को हम ऐसे नीचे की तरफ रखेंगे और फिर सिलाई लगा लेंगे। जितनी देर तक हम सिलाई लगा रहे हैं, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया तो Subscribe कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। हमने एक साइड पर सिलाई लगा ली है, सेम इसी तरीके से दूसरी साइड पर भी हम सिलाई लगा लेंगे। अलबत्ता ये सिलाई हम नीचे की तरफ से स्टार्ट करेंगे। जी तो दूसरी साइड पर भी हमने सिलाई लगा ली है। अब नीचे वाली साइड पर कट लगाने की वजह से जो छोटा सा ट्रायंगल बन गया था इसे हम ऐसे सीधा करेंगे, ऐसे, और इस हिस्से पर हम सिलाई लगा लेंगे और टांके को अच्छे से पक्का कर लेंगे। जी तो टांके को हमने पक्का कर लिया है। बैक साइड से एक्स्ट्रा फैब्रिक को हम फोल्ड करके तुरपाई कर लेंगे। ये देखें, इस तरीके से हमने बैक साइड से एक्स्ट्रा फैब्रिक को फोल्ड करके तुरपाई कर ली है। आप देख सकते हैं कि बैक साइड से भी हमारा डिज़ाइन कितना नीट और क्लीन बन रहा है। फ्रंट साइड से भी हम एक्स्ट्रा हिस्सों को कट करके फिनिशिंग कर लेंगे ऐसे। अब हम बैक साइड रेडी करेंगे। बैक साइड की स्लीट के लिए हमने पेस्टिंग पेपर को इस तरीके से कपड़े पर पेस्ट कर लिया है। इसे शर्ट के सेंटर में ऐसे रखकर हम सिलाई लगा लेंगे। स्लीट की लेंथ हमने रखी है फाइव इंच। मैं आपको सिलाई लगा कर दिखाती हूँ। सिलाई हमने इस तरीके से लगाई है कि इस सिलाई में हमने गुम सिलाई के साथ लूप्स लगाने हैं, यानी जिन पॉइंट्स पर हमने लूप्स लगाने हैं इन पॉइंट्स पर तकरीबन हाफ इंच तक हमने सिलाई नहीं लगाई, बल्कि टांके को उठाकर आगे कर लिया और सिलाई लगा ली। इसके बाद फिर हमने टांके को उठाकर आगे कर लिया और सिलाई लगा ली। अच्छा, हमने दोनों सिलाइयों का गैप सेंटर की सिलाई से तकरीबन एक सूत के बराबर रखा है, इससे ज़्यादा गैप हम नहीं देंगे। अब हम सेंटर से ऐसे कट कर लेंगे।
इस हिस्से को ऐसे नीचे की तरफ पलट लेंगे ऐसे। इस तरीके से हमने लूप्स तैयार कर लिए हैं कि लूप्स के सिरे वाली साइड पर हमने धागा रोल कर लिया है। अब ये लूप्स हम सिलाई के दबाव में देंगे। ये देखें, इस तरीके से बगैर सिलाई वाले हिस्से को ओपन करेंगे और इसमें इस तरीके से लूप को रख देंगे ऐसे और अंदर की तरफ इंटर कर देंगे इस तरीके से और अच्छे से सेट कर लेंगे। लूप्स को गुम सिलाई के साथ लगाने का ये बहुत ही आसान तरीन तरीका है। बकिया लूप्स को भी इसी तरीके से हम सिलाई के खुले हुए हिस्से में रखेंगे और अंदर की तरफ इंटर कर देंगे ऐसे। इस तरीके से हर कोई गुम सिलाई के साथ लूप्स वाला डिज़ाइन आसानी से बना सकता है। जी तो इस तरीके से तमाम लूप्स को हमने सिलाई के दबाव में दे दिया है। अब हम तमाम लूप्स को बराबर कर लेंगे ऐसे इस तरीके से, ठीक है। अब इस तरीके से हम अपनी सिलाई को पलटेंगे और इस हिस्से पर दोबारा से हम सिलाई लगा लेंगे, ठीक है। जी तो हमने सिलाई लगा ली है, ये देखें। अब इस हिस्से को हम नीचे की तरफ पलट देंगे। बैक साइड पर आप चाहें तो तुरपाई कर लें या फिर सिलाई लगा लें, जो भी आपको आसान लगे। ये देखें, बैक साइड को रेडी करने के बाद अब हम शर्ट के फ्रंट और बैक के शोल्डर वाले हिस्सों को ज्वाइंट कर देंगे। ये देखें, बैक साइड को हमने रेडी कर लिया है और फ्रंट और बैक को भी ज्वाइंट कर दिया है इस तरीके से। अब हम अपने नेक को इस तरीके से अच्छे से बराबर कर लेंगे, ये देखें ऐसे, और अच्छे से सेट करके रख लेंगे ऐसे, ठीक है। आपने नेक को बिल्कुल भी खींचना नहीं है। अब हम अपने नेक का साइज़ लेंगे। यहाँ तक है सवा सात इंच, पौना इंच हमारा v cut में चला गया, इसलिए हमारे टोटल नेक का साइज़ है आठ इंच। अब हम कॉलर की कटिंग के लिए पेस्टिंग पेपर लेंगे। चूँकि हमने हाई नेक बनाना है इसलिए हम बजाय पेस्टिंग बुकरम के पेस्टिंग पेपर यूज़ करेंगे। पेस्टिंग पेपर को हम ऐसे फोल्ड कर लेंगे। पेस्टिंग पेपर की चौड़ाई है फाइव इंच। अब हम कॉलर के लिए एट इंच पर निशान लगाएंगे यहाँ पर। चूँकि हमारा फ्रंट नेक थ्री इंच तक डीप है इसलिए हम इस साइड पर थ्री इंच पर निशान लगाएंगे यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पर सीधी लाइन ड्रा कर लेंगे ऐसे।
यहाँ पर भी हम थ्री इंच पर निशान लगाएंगे। ये देखें यहाँ पर। आप कॉलर की मार्किंग के लिए यहाँ से तो हम बिल्कुल सीधा लेकर आएंगे ऐसे इस निशान तक। अब इस निशान को ऊपर वाले निशान के साथ राउंड में मिला देंगे। ये देखें इस तरीके से हम ऊपर से नीचे की तरफ राउंड शेप बनाते आएंगे ऐसे। ये मार्किंग आपने बहुत ही अच्छे तरीके से करनी है। ये मार्किंग हमने कर ली है। कॉलर की चौड़ाई हम रखेंगे पौने दो इंच। आप कॉलर की चौड़ाई अपनी पसंद के मुताबिक इससे कम भी रख सकती हैं। हम पौने दो इंच के गैप पर इस तरीके से निशान लगा लेंगे। इसी तरीके से हम पूरे कॉलर पर पौने दो इंच के गैप से मार्किंग कर लेंगे। जी तो हमने मार्किंग कर ली है। अब हम इन निशानों को मिलाकर सीधा कर लेंगे इस तरीके से। ये देखें तमाम निशान हमने मिला लिए हैं और इस हिस्से को भी हम ऐसे क्रॉस में मिला लेंगे। जी तो हमारी मार्किंग कंप्लीट हो चुकी है। अब हम कॉलर की कटिंग करेंगे। आपने ये कटिंग बहुत ही एहतियात से करनी है। यहाँ से हमने इस तरीके से कटिंग करना है कि देखें इस तरीके से राउंड शेप बनाने के बाद बैक साइड से बिल्कुल सीधा हो जाए। अब कॉलर को हम एक्स्ट्रा फैब्रिक पर पेस्ट कर लेंगे इस तरीके से। हमने पेस्टिंग पेपर को एक्स्ट्रा फैब्रिक पर पेस्ट कर लिया है। अब इस एक्स्ट्रा फैब्रिक को हम कट कर देंगे और ग्लू स्टिक की मदद से ऊपर की तरफ फोल्ड करके पेस्ट कर देंगे। जी तो इस तरीके से हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक पेस्ट कर दिया है। आम तौर पर तो बकिया एक्स्ट्रा फैब्रिक को इस तरीके से नीचे की तरफ फोल्ड करके पेस्टिंग पेपर के साथ साथ सिलाई लगा ली जाती है, लेकिन हम इस तरीके से एक्स्ट्रा फैब्रिक को नीचे की तरफ फोल्ड करेंगे कि कॉलर का कॉर्नर फोल्ड किए हुए कपड़े के सिरे के बिल्कुल बराबर आ जाए इस तरीके से। ये देखें ऐसे, ठीक है। अब हम प्रेस की मदद से इस हिस्से को अच्छे से बिठा लेंगे। जी तो हमने प्रेस कर लिया है। अब इस एक्स्ट्रा फैब्रिक को हम कट कर देंगे। यहाँ पर सिर्फ हमने सिलाई का मार्जिन रखना है, बाकी एक्स्ट्रा फैब्रिक हमने कट कर देना है। अब हम चलते हैं सिलाई की तरफ। यहाँ पर हमारी सिलाई बिल्कुल पेस्टिंग पेपर के साथ साथ आनी चाहिए, इसलिए हम ऐसे फोल्ड करके चाक की मदद से मार्किंग कर लेंगे। ये देखें ऐसे, बिल्कुल इसी तरीके से दूसरी साइड पर भी हम मार्किंग कर लेंगे ऐसे।
कॉलर की एक साइड पर चूँकि हमने लूप्स लगाने हैं, इसलिए इसके अंदर वाली साइड पर भी हम पेस्टिंग पेपर के साथ साथ मार्किंग कर लेंगे इस तरीके से। जी तो मार्किंग हमने कर ली है, ये देखें। चूँकि हमने कॉलर में भी लूप्स गुम सिलाई के साथ लगाने हैं, इसलिए इस हिस्से पर पहले हम ग्लू अप्लाई करेंगे इस तरीके से। अब मार्किंग के ऊपर हम लूप्स को रख कर पेस्ट कर लेंगे ऐसे। जी तो लूप्स को हमने अच्छे से पेस्ट कर लिया है। लूप्स को पेस्ट करने की वजह से हमें सिलाई लगाने में बहुत ही आसानी हो जाएगी। अब हम कॉलर के इस हिस्से को ऐसे पलट लेंगे और इस साइड से हम सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे। सिलाई हम पेस्टिंग पेपर के बिल्कुल साथ साथ लगाएंगे और इस सिलाई को हम बाहर की तरफ निकाल लेंगे। ये देखिए, यहाँ से हमने बिल्कुल बाहर निकाल लेना है और बाहर से ही हमने ये सिलाई स्टार्ट करनी है ऐसे। यहाँ पर भी आकर हम अपनी सिलाई को बाहर की तरफ निकाल लेंगे और बाहर से ही ये सिलाई स्टार्ट करेंगे। हमने ये सिलाई इस तरीके से इसलिए लगाई है कि हर किस्म के कॉलर के कॉर्नर इस तरीके से बहुत ही फिनिशिंग के साथ बनते हैं। यहाँ से हम अपनी सिलाई को पक्का कर लेंगे और इस एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेंगे। जी तो एक्स्ट्रा फैब्रिक को हमने कट करके छोटे-छोटे कट लगा लिए हैं। अब इस तरीके से सिलाई लगाने की वजह से ये देखें कि कॉर्नर में किसी भी किस्म का कोई कपड़ा नहीं है, इसलिए हमारा कॉर्नर बिल्कुल भी थिक नहीं बनेगा और आसानी से हम पलट भी लेंगे और कॉर्नर बहुत ही फिनिशिंग के साथ बनेंगे। कॉलर के कॉर्नर को फिनिशिंग के साथ बनाने के लिए आपने कॉलर की पेस्टिंग पेपर को भी सेम उसी तरीके से पेस्ट करना है जिस तरीके से हमने पेस्ट किया है। जी तो दोनों साइड से हमने कॉर्नर्स को अच्छे तरीके से निकाल लिया है। ये देखें, सिलाइयों को अच्छे से बिठाने के लिए हमने अपने कॉलर को प्रेस भी कर लिया है। ये देखें, कॉलर को शर्ट के साथ अटैच करने से पहले हम नेक का और कॉलर का साइज़ चेक कर लेंगे। इस तरीके से हम कॉलर नेक के ऊपर रखेंगे और हल्के हाथों से नेक को और कॉलर को इस तरीके से मिलाते जाएंगे। ये देखें, यहाँ से ऐसे।
अब सेंटर वाले हिस्सों को इस तरीके से हम मिला लेंगे। यहाँ से भी हम ऐसे मिला कर चेक कर लेंगे। कॉलर का जो एक्स्ट्रा हिस्सा होगा इसको हम बाहर की तरफ निकाल लेंगे। कॉलर का ये वाला हिस्सा एक्स्ट्रा है। हमारी वी शेप की चौड़ाई 1.5 इंच है। तो आप देख सकती हैं हमारे कॉलर का एक्स्ट्रा हिस्सा वी शेप में से निकली हुई पेस्टिंग पेपर के बिल्कुल बराबर है। कॉलर को शर्ट के साथ अटैच करने से पहले आपने एक चीज़ का और ध्यान रखना है कि यहाँ से एक्स्ट्रा जो फैब्रिक रखना है हमने बिल्कुल सिलाई के बराबर रखना है, इससे ज़्यादा नहीं रखना। इसकी फुल डिटेल मैं आपके साथ कफ स्लीव्स की कटिंग और stitching की वीडियो में शेयर कर चुकी हूँ। कॉलर को ऐसे फोल्ड करके हम इसका मिड पॉइंट बना लेंगे। ये देखें इस तरीके से, ये हमारे कॉलर का मिड पॉइंट है। अब हम वी शेप की कटिंग में से निकला हुआ पेस्टिंग पेपर का ये वाला पीस लेंगे, इसको ऐसे फोल्ड करेंगे और इस हिस्से पर ऐसे रखेंगे। ये देखें ऐसे, और यहाँ पर मार्किंग कर लेंगे इस तरीके से। अब इस हिस्से को हम ऐसे फोल्ड करके कट लगा लेंगे, ठीक है। ये देखें इस तरीके से हमने कट लगा लिए हैं। अब हम अपनी शर्ट लेंगे। शर्ट की फ्रंट साइड के रॉन्ग साइड को हम ऊपर की तरफ रखेंगे। ये देखें ऐसे हम वी वाले हिस्से से अपने कॉलर को लगाना स्टार्ट करेंगे। ये देखें कट वाले हिस्से को हम इस तरीके से नेक के ऊपर रखेंगे और यहाँ से हम अपनी सिलाई स्टार्ट करेंगे इस तरीके से। हर किस्म का कॉलर लगाते हुए आपने इस बात का ध्यान ज़रूर रखना है कि शर्ट के कपड़े को बिल्कुल भी खींचना नहीं है। हल्का सा हम कॉलर वाले कपड़े को खींचेंगे। ये देखें इस तरीके से, और सिलाई लगाते जाएंगे। सिलाई के एंड में आप देख सकते हैं कि हमारा कॉलर नेक के एक साइड पर बिल्कुल बराबर आया है। ये देखें यहाँ से हम टांके को पक्का कर लेंगे इस तरीके से। ये टांका हमने अंदर की तरफ पक्का करना है ऐसे। अब दूसरी सिलाई हमने बैक साइड से स्टार्ट करनी है इस तरीके से, यानी ये सिलाई हम बैक साइड से स्टार्ट करके फ्रंट साइड के सेंटर में ले आएंगे। सिरे वाले हिस्सों को इस तरीके से हम बराबर करके रख लेंगे और फिर सिलाई लगाएंगे।
इस साइड से भी आप देख सकते हैं हमारी सिलाई कट के बिल्कुल बराबर आई है। ये देखें यहाँ पर हमारा कट है और ये वी का कॉर्नर है। ये देखें यहाँ से हमारी सिलाई बिल्कुल बराबर है। जी तो सिलाई हमने लगा ली है। अब बाहर वाली सिलाई लगाने से पहले हम अच्छे से पहले तो अपने कॉलर की फिनिशिंग कर लेंगे और सिलाई लगाने से पहले हम ये भी चेक कर लेंगे कि हमारे सेंटर वाला हिस्सा बिल्कुल बराबर है। ये देखें, आप देख सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह हमारे नेक का सेंटर वाला हिस्सा पेस्टिंग पेपर के बिल्कुल बराबर आया है। कॉलर को फिनिशिंग के साथ बनाने के लिए कॉलर के सिरे पर जो भी एक्स्ट्रा हिस्से हों इनको पहले अच्छे से कट कर दें और यहाँ से सिलाई को अच्छे से अंदर की तरफ इंटर कर दें इस तरीके से, और यहाँ से अपने हाथों की मदद से अच्छे से प्रेस करके अपने कॉलर को बिल्कुल सीधा कर लें। यहाँ से कॉलर के इस हिस्से पर तकरीबन हम एक इंच छोड़कर सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे ऐसे, और इस तरीके से सिलाई लगाएंगे कि बार बार अपनी शर्ट को सीधा करते जाएंगे। ये देखें ऐसे, ताकि हमारे नेक में किसी भी किस्म का कोई झोल वगैरह ना आए। वी के सेंटर से हम कॉलर के नीचे वाले कपड़े को इतना फोल्ड करेंगे कि ऊपर वाली सिलाई के दबाव में नीचे वाला हिस्सा भी आ जाए और इसका कोई भी सिरा बाहर की तरफ भी नज़र नहीं आना चाहिए। ये देखें इस तरीके से हमने नीचे की तरफ फोल्ड कर लिया है और यहाँ से हम सिलाई लगा लेंगे ऐसे। इसी तरीके से हम अपनी सिलाई को कंप्लीट कर लेंगे। जी तो सिलाई हमारी कंप्लीट हो चुकी है। अब एक्स्ट्रा धागों को हम नीचे की तरफ निकाल देंगे और बैक साइड पर गिरा लगा लेंगे। नेक के फ्रंट और बैक साइड पर बटन लगाकर हम अपने नेक को कंप्लीट कर लेंगे। तो जी ये है इस neck design की कंप्लीट लुक। तो आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा है आपने कमेंट ज़रूर करना है। वीडियो पसंद आए तो लाइक भी ज़रूर करनी है। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा और मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखिएगा। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।